यहाँ पर एक वेकल है जो की 18 km पर आवर की स्पीड से चल रहा है मुझे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर डिस्टन्स जो फाइंड करना है we have to find distance in meter में यह distance हमें find करना है time क्या दे रहा one second one second में आपको find करना है कि उसने कितना distance cover किया time में आपका one second तो देखो distance का formula क्या होता है distance का formula होता आपका speed into time अब देखिए यहाँ पर speed किसमें दे रहा है kilometre per hour में दे रहा है तो यहाँ पर 18 kilometre per hour लिख दीजे into time के दे रहाँ one second लेकिन यहाँ पर हमें जो distance find करना है वो meter में find करना है जो उसने distance cover किया है एक second में कितना meter उसने distance cover किया वो मुझे find करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा यह चो speed km per hour में दे रही किये तो यह आपका meter per second हो गया into one second तो यह आपका 18 से 18 कट गया यह हो गया आपका 5 meter per second into one second तो यह आपका second से second कट जाता है क्योंकि यहाँ पर power 1 है यहाँ पर second को पर power 1 है यहाँ पर second को पर negative 1 power है तो यह answer कितना आ जाता है 5 meter आ जाता है मतलब कोई कार अगर इतनी स्पीड से चल रहा है 18 किलोमेटर पर आवर से चल रहा है तो एक सेकंड में जो 5 मीटर का डिस्टेंस कवर करेगा देखिए नेक्स कोश्चन है पार्ट डी यहाँ पर relative density of lead यह दे रहा है आपको density फाइंड करने है lead की ही density फाइंड करने gram पर centimeter cube में और kg पर meter cube में इसे कैसे करेंगे सबसे पहले आपको इसके लिए एक formula पता होना चाहिए किसी भी material का जो relative density होता है relative density of material इसका जो formula होता है density of material divided by density of water density of water at 4 degree celsius देखो यह formula है किसी भी material का आप relative density find कर सकते है अगर आपको उस material का density पता है और अगर आपको water का भी density पता है लेकिन यहाँ पर आपको water का density 4 degree celsius पे निकालना है तो देखो water का जो density होता है जैसे जैसे temperature बढ़ता है तो water का density भी change होता रहता है लेकिन 4 degree celsius पे water का एक density होता है वो अभी बताऊं कितना होता है तो यह value आपको learn होनी चीए याद होनी चीए कि density of water at 4 degree celsius कितना होता है तो देखो water का जो density होता है density of water जो होता है यह आपको given नहीं होगा यह value आपको याद होनी चाहिए, water का जो density होता है, at 4 degree celsius, 1 gram per centimeter cube होता है, ठीक है? अगर दूसरा इसका जो है, अगर इस gram per centimeter cube को को अगर kg per meter cube में convert करोगें तो ये होता है, 1000 kg per meter cube अगर आपको density of water kg per meter cube में लिखनी है तो यह 1000 होती है अगर gram per centimeter cube में लिखनी है तो यह 1 gram per centimeter cube होती है ठीक है अब देखें यहाँ पर इस question को कर लेते हैं यहाँ पर यह जो form relative density of material तो material यहाँ पर क्या दे रहा है लेड दे रहा तो material की जगह में लेड लिख दीजे relative density of lead यहाँ पर लिखना है density of lead divided by density of water देखो relative density of lead कितना देर का 11.3 यहाँ पर 11.3 लिख दीजे यह density of lead मुझे find करना है its density is मुझे gram per centimeter cube में यह find करना है lead का density density of lead तो अगर आपको gram per centimeter cube में lead का density find करना है तो water का density भी आपको gram per centimeter cube में ही लिखना पड़ेगा तो water का density होता है 1 होती है 1 gram per centimeter cube होती है ठीक है तो water का density होता है 4 degrees Celsius at 4 degrees Celsius पे कितना होता है water का density 1 gram per centimeter cube होता है तो यह density of lead आपका आ जाएगा density of lead is equal to क्यों जाएगा 11.3 into 1 gram per centimeter cube इससे जब मैं multiply करूंग तो 11.3 gram per centimeter cube यह answer आगया density of lead अब देखो यहाँ पर आपको एक और चीज पूछा है कि यहाँ पर आपको लेट का डेंसिटी जो है केजी पर मीटर क्यूब में भी बताना है तो कुछ नहीं करना आपको यह जो फॉर्मला है ना इस फॉर्मले में यह जो डेंसिटी ओफ वाटर है इस density of water को अब आपको 已经 kg per meter cube में लिख देना है यहाँपर 1000, देखो water का जो density होता है gram per centimeter cube में one होता है लेकिन kg per meter cube में 1000 होता है तो आपको यहाँपर weld का density kg per meter cube में पूछ है तो आपको यहाँपर water का density भी kg per meter cube में ही लिखना पड़ेगा तो इसी formula में मैं value put कर रहा हूँ तो देखो यहाँ पर 11.3 लिखाता है तो यहाँ पर 11.3 लिख दीजिए density of lead हमें find करना है और यह आपका density of water मुझे किस में लिखना पड़ेगा kg per meter cube में लिखना पड़ेगा यह 1000 होता kg per meter cube यह इधर multiply हो जाएगा density of lead आजाएगा आपका यह हो गया आपका 11.3 इंटू 10 की power 3 kg per meter cube यह question आपका complete हो गया